पीम नरींद्र मोदी ने देश के नए संसत भवन की छट पर अशोक स्तम का नावरण किया तो इसके तुरंत बाद ही अशोक स्तम के डिजाइन को लेकर विवाद शिरू हो गया अशोक स्तम के डिजाइन के साथ छेड़ छाड़ के आरूप लग रहे हैं हलाके मूर्थिकार जरूर के इन दावों को खारिज कर रहे हैं लेकिन विपक्ष पूरी तरह हमलावर है जैविम दोस्तों मैरे दत्मौरे आप सभी कस्वागत करता हूँ भौजन साहित के इस विशेश कारिक्रम में जहांपर कि हम लोग बात करेंगे समराठ अशोक के अशोक इस्तन्म के बारे में जिसे की 1950 में बतौर भारत का राष्ट चिन अपनाया गया था उसके साथ जो छिड़धानी की गई है उसके ऊपर भी हम लोग चाचा करेंगे और उसके साथ हम ये समझेंगे कि उस असोक इस्तन्म का इतिहास क्या है उस असोक इस्तन्म पे जितनी कलाकारतियां बनी हैं उनके क्या मायने हैं और उनके मायने बहुत धम में क्या है वो कलाकरतियां किस तरीके से सिंदुघाटी सब्विता से जाकर जोटी हैं जिनका की इस्तमाल आज तक के भारत में किया जा रहा है अगर आप लोग चाहते हैं कि भाउजुन साहित लगातार इसी तरीके से अपना काम करता रहें तो आप सभी से निवेदर हैं कि भाउजुन साहित की आथिक मदद कीजिए बिना आथिक सहियों के कोई भी काम निरंतर रूप से नहीं किया जा सकता वो एक समय आने पर उसे बंद करना पड़ता है तो आप सभी से निवेदर हैं कि भाउजुन साहित की आथिक मदद जरू कीजिए अगर आप लोग चैनल को सब्सकाइब कर लिजे पुराने वीडियो जाकर जरू देखिएगा 2014 के बाद भारत यानि की इंडिया को एक नया भारत निव इंडिया के तौर पर दिखाया जा रहा है जगे जगे नाम बतले जा रहे हैं नए कानून लाए जा रहे हैं लेकिन उन कानून के ऊपर एक विवस्तित और स्वस्त चैचा संसद में होने की जो परंपरा थी बुल पर ये नया भारत ये निव इंडिया कैसा होगा ये सवाल मेरे ख्याल से हर सक्ष के जहन में जरूर आता होगा क्या इस निव इंडिया नय भारत में सभी लोगों को समान अधिकार मिल पाएंगे क्या उन सभी लोगों को नयाय हासिल हो पाएगा नयाय उनको इस देश का त पूरा एक्तंत्र काम करता है उसके उपर रोक लगेगी या वो निरंतर इसी रूप से जारी रहेगा। या जब उनसे ये सवाल पूछे जाते हैं तो मुझ को जवान को जैसे लकवा माल दाता है। 26 जनवरी 1950 को बतौग राष्ट चिन अपनाया गया था। यह राष्ट चिन अखंड भारत के समराथ महान समराथ अशोक द्वारा बनवाए गई अशोक इस्तंब से लिया गया है। इसकी मूल मूर्ती सारनात के संग्राले में रखी गई है। इस अशोक इस्तंब को लगबग तीन भागों में बाटा जा सकता है। पहला नीचला भाग जहां पर कि हमें एक कमल के फूल नमा आकरिती दिखाई देती है। वो कमल का फूल उल्टा रखा गया है। दूसरा इस्तंब का मद्यभाग जिस पर की चार जानवरों की आकरिती उकेरी गई है। जिसमें की बैल, घोडा, हाती और शेर इन चारों जानवरों को उकेरा गया है। साथ में ही वहाँ पर हमें 24 तीलियो वाला अशोग चक्र भी देखने को मिलता है। यह अशोग चक्र वही चक्र है जिसे की भारत के राष्ट ध्वज में भी लिया गया है। जो की मध्य पट्टी में सफेद रंगी जो पट्टी होती है उसके मध्य में हमें दिखाई देता है। यह जो चार जानवर आपको दिखाई दे रहे हैं इस्तम्द के मध्य भाग पर इनकी अपनी इंपोर्टेंस है, इनकी अपनी महत्ता है। जैसे कि हम बैल को अगर नहीं तो बैल को हमेशा से ही ताकत का घोतक माना गया है यह जो बैल है यह हमें सिंदु भाटी सप्पिता से जो सीली प्राप्त होती है वहाँ पर भी मिलता है उसके बाद यह हमें अशोक के काल में भी दिखाई देता है और आज की डेट में भी जब आप श्रियर मार्केट को देखेंगे तो वहाँ पर भी जो बुल मार्केट है या बुल ट्रेंड है यानि कि मार्केट जब उपर जाता है तो उसको बुल ट्रेंड कहा जाता है बुल ट्रेंड यह पिच्छर आप देख रहे होंगे साथ ही बैल के बारे में आप सभी को पता होगा कि जब टेक्टर नहीं थे तो उससे पहले बैलो से ही खेती की जाती थी विशेश रूप से भारत के अंतर और भारत के बाहर भी जितनी भी सब्विता रही है उनमें भी बैलो को विशेश महद दिया जाता रहा है दूसरा जानवर हाती हाती को शांती का घोतक भी माना जाता है आप देखेंगे आम तो पर हाती बड़े शांत सभाव के होते हैं जब तक कि आप उनको परिशान ना करें तीसरा घोड़ा जो कि शाहीपन का घोतक होता है रोयलनेस का घोतक होता है साथ में ही घोड़ा रफतार का भी घोतक होता है और चौथा शेर जो कि उसकी बहादुरी के लिए जाना जाता है क्योंकि ताकत के लिहाज से कर देखा जाये तो सेर से ज्यादा ताकतवर जानवर ज माइने हैं जो कि किसी भी व्यक्ति के जीवन में बहुत ज़्यादा माइने रखते हैं अब बात करते हैं तीसरे भाग की जो की विवात्कून हो गया है क्यों हो गया है आंगे बताओ में वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा अश्रोक इस्तंब के ऊपरी भाग तीसरे भा पहचान हैं बॉद्दों के हिसाब से इन शेरों का चारों दिशा में देखने का मतलब है कि तथागत गौतम बुद्ध का जो धम है वो चारों दिशाओं में फैल रहा है आम तोर पर आपने देखा हुआ कि शेर खुकार होते हैं लेकिन इस बॉद्ध इस्तंब की खास्त बात ये है कि इसमें जो शेरों की आकरिती बनाई गई है वो काफी सौम हैं बहुत स्कॉलर इस बात का निशकर्ष ये निकालते हैं कि बुद्ध के धम में जाकर सभी व्यक्ति, सभी जानवर, सभी जीव जन्तु शांत हो जाते हैं इसलिए तथागत को शांती का प्रतीक भी माना जाता है, खुद नरेल मोधी जो की भारत के पिठान मंत्री हैं जब विदेश जाते हैं तो ये कहते नहीं ठकते कि मैं युद्ध की नहीं बुद्ध की भूमी से आया हूँ, शारनाथ का जो अशुक इस्तंब है उससे पहले वैसा ही इस्तंब सांची में मिला था, 1892 में लेकिन वो बहुत ही बुरी हालत में था, उसके कुछ शेरों की जो गदन है वो काट दी गई थी, उसके बाद फैडिक ओर्टेल को 1904-1905 के दौरान सारनाथ में गुप्तकाल के कुछ अफशेश मिले, उसी आर्केलोजिकल साइट की खुदाई करने के दौरान अशु माना जाता है कि जिस कारीगर ने सांची के इस्तंब को बनाया था, उससे वरिष्ट कारीगर ने सारनाथ के इस्तंब को बनाया था, इतिहासकारों का मानना है कि लगबग 250 ईशापूर्व समराठ अशोक ने इस इस्तंब को इस्तापित करवाया होगा, ये था हमारे पुरा बहुत बड़ी बात्रा में पैसा खर्च करके सिंडरल विस्ता बनाया जा रहा है। और उसके उपर एक बहुत बड़ी कांथ से की जो हमारा राश्ट्रिय पतीक है, चार शेरो वाला, उसका भी उसको बनाया गया। जब मैंने देखा तो मैं हैरान हो गया। और यह हमारे राश्ट्रिय पतीक से बिल्कुल नहीं मिलता। राश्ट्रिय पतीक में जो शेर हैं वो शक्ति तो दिखाते हैं और एग्रेशन आक्रमकता नहीं दिखाते हैं। वो एक लुक है जो बहुत प्लेजन्ट है जिससे आप ड़ेंगे नहीं। और यह जो नया प्रतीक बनाया है वो ऐसा है उसको देखकर ही लगता है कि आप पर अटैक करने वाले हैं और जो शेर के बारे में वो होता है वो है। तो मुझे यह नय प्रतीक का जो आया वो प्रेम भरी बुद्रा थी यह नि वो शक्ति का तो प्रतीक है साथ में साथ प्रेम और सद्भावना का भी प्रतीक है और मुझे इस बात का बहुत खेद हुआ जो नया प्रतीक बनाया गया उसको ओरिजनल जो था उससे इतना हटकर और उससे पुरा विरूदा बासी संकेश बुलकुल साफ हैं समराट अशोक के अशोक इस्तंभ में जो चार शेर हमें बहुत ही सौम मुद्रा में दिखाई देते हैं जो की तथागत गौतम के धंब में जाकर अपनी आकरमक प्रवती को छोड़ चुके हैं सौम हो चुके हैं शांत हो चुके हैं उन्होंने अ पंच और सड्यंतर रशकर प्रामणवादी लोगों ने हतिया लिया होगा इसके बहुत सारे उधारन हमें भारत के तमाम मंदिरों में देखने को मिल जाएंगे बस आप अपनी आखे खुली रखिएगा आस्था के पट्टी मत बान दीजेगा ताजा उधारन धामणवाद लेकर हम ये सास समझ सकते हैं कि उस समय ब्रामणवादी लोगों ने हमारी विरासत के उपर किस तरीके से कबज़ा किया होगा और हमारे जो लोग थे उस समय क्या कर रहे होंगे मेरा पूरा विश्वास है कि हमारे पुर्खे भी हमारी तरह सिर्फ चार बाते करके चुप- हुए नहीं देखना चाहिए भारत का जो समविधान है उस समविधान के दाएरे में रहकर हमें अपना विरोध दर्ज जरूर कराना चाहिए जिनके पास ये सब कुछ करने की ताकत है वो अपने घर में ना बैठ हैं एसी की हवा बहुत खाली अप्थरव बहार निकल कर आपके पास जो संसादन है वो पुष्टैनी नहीं है वो इस समाज के हैं इस समाज के नाम पर जो संसादन मिले उसका हिस्सा आपके पास है तो यह आपकी जिम्मेदारी बनती है कि इस समाज की जब विरासत को लूटा जा रहा है तो आप घर में ना बैठ हैं जो भी मूंक नसलें आपको बक्षिंगी नहीं, वो आपसे सवाल पूछिंगी और तब आपके जबान को लखवा मार जाएगा, मैंने तब महार मिलता हूँ आपसे एकले वीडियो में, फिर किसी किताब के साथ, फिर किसी टॉपिक के साथ, तब तक अपना और अपनों का ध्यान रखें, पढने की आपको विक्सित कराएं, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तब ही तो, पढ़ेगा इंडिया, जै भीम, जै भारत, जै सम्विधान, जै जोहर्ट